जो ग्यासु मित्रों बहुत बहुत अभिनंदन हैं आप सभी का दिव्वि स्रजन में प्रतेक दिवस की भाती आज भी हम यहां पर लाइव चर्चा का कारिकरम शुरू कर रहे हैं और आज के इस लाइव चर्चा के कारिकरम का जो विशय है वह विशय क्या है योगी का सोना और जागना योगी किस प्रकार से सोता है और वह किस प्रकार से जागता है सोने और जागने का जो अर्थ है वो बदल जाता है जी हां अध्यात्म में बहुत सारी बातों का अर्थ परिवर्तित हो जाता है संसार में या संसारिक गतिविधियों में या संसारिक प्रक्रियाओं में जो बाते हमें सही लग रही होती हैं वो अध्यात्म में जाकर बदल जाती हैं उनका स्वरूप बदल जाएगा परिवर्तित हो जाएगा इसी प्रकार से और भी कई बाते कही जाती है जैसे कि जोतिश के संदर्व में भी कहा जाता है कि जो ग्रहों का परिणाम है या जो ग्रहों का विवहार है वह अध्यात्म में बदल जाता है परवर्तित हो जाता है अगर आप अपने जीवन में अध्यात्मित्ता को अपना लें जैसे कि उदारन तह उदारन के अनुसार हम देखें तो केतू व्यक्ति को संसारिक सुखों से दूर ले जाता है लेकिन वही केतू ग्रह जो है आपको आध्यात्मिक उचाईयों को चूने में सहायक हो जाता है तो इसलिए परिभाशाएं बदलती है परस्थितियां बदलती है अर्थ बदलते हैं जब हम अध्यात्मिक जीवन को अपना लेते हैं जब हम साधना को ध्यान योग को अपने जीवन का अंग बना लेते हैं तो बहुत सारी चीजें बदल जाया करती है वैसे ही योगी का सोना क्या है और योगी का जागना क्या है वास्तों में सोने का दो अर्थ है एक सोना है जो हम शरीर का नींद सोते हैं हम जहां पर हमारी इंद्रियां सो जाती हैं और एक सोना है माया की नींद में शरीर के नींद में नहीं बलकि माया के नींद में एक सोना है लग्षन बता रहे हैं, और उसी के अंतरगत इस्तित प्रज्य विक्ती महापूरुश या योगी उसका सोने और जागने से क्या समबंद है उसको समझाने का प्रयास आगे प्रेकृश्न करते हैं तो क्या कहते हैं उस पर जरूर थोड़ा विचार आज कर लेते हैं तो भगवान श्रीकृष्ण उनहत्रवे स्लोक में शुमत भगवत गीता कि दूसरे अध्याए सांखियोग नामक दूसरा अध्याए उनहत्रवे स्लोक में क्या लिखते हैं या निशा सर्व भूता नाम तस्याम जागरती सैयमी या स्याम जागरती भूता नीशा निशा पश्यतो मुने कि सर्व भूता नाम संपूर्ण प्राणियों की जो रात है अर्थात संपूर्ण प्राणी संसार में जब सारे प्राणी जब सोने लग जाते हैं उनकी जब रात्री शुरू होती है वास्तों में जिसको वो सोना कहते हैं उसमें जो इस्थित प्रग्य सैयमी मनुष्य है तस्याम सैयमी जागरती अर्थात है उसमें जो सैयमी व्यक्ति है वह जागने का कारे करता है जो सैयमी है वह जागता है यह स्याम भूतानी जागरती जिसमें सभी प्राणी जागते हैं और संग्रह में लगे रहते हैं वह कत्व को जानने वाले जो इस्थित प्रग्य हैं जो मुनी हैं जो सैयमी हैं उनकी दृष में वो सोने के समान हैं तो संपूर्ण प्राणियों का जो सोना है संपूर्ण प्राणियों का ना रात कहने का मतलब निशा का अर्थ है रात्री तो संपूर्ण प्राणियों की जो रात है अर्थात जो सोना है वह वास्तों में योगी उस रात्री में जागते हैं सोते नहीं है और संपूर्ण प्राणियों जिसको जागना समस्ते हैं कि अगर आपने खूब धन कमा लिया खूब यश कमा लिया खूब धन वैभो इकत्र कर लिया आपने चाहे जैसे भी इकत्र किया हो अच्छे काम से किया हो बुरे काम से किया हो लेकिन संसार के लोगों के वीच में आप जागे हुए माने जाओगे, लेकिन योगी के लिए यह जागना तो सोने के समान है, वास्तों में संपूर्ण प्राणी, अब संपूर्ण प्राणी सोया हुआ किसको मानता है, संसार में व्यक्ति सोया हुआ किसको मानेगा जी, संसार में व्यक्ति सोया हुआ उसको मानता है, जो कुछ भी नहीं करता, जिसने धन एकत्र नहीं किया, धन वैभो एकठ्था नहीं किया, धन नहीं बनाया, बहुत अधिक वैभो नहीं किया, मान सम्मान एकत्र नहीं किया, जिसने ये सब चीजे एकत्र नहीं कि, जिसने यह सब चीजे एकठी नहीं की संसार में वह व्यक्ति सोया हुआ है लापरवा है, आलसी है सुशुप्ति अवस्था में है, तामसी है सोया हुआ जिसने यह सब नहीं एकठा किया धन वैभो को एकठर नहीं किया संतती नहीं बनाई, परिवार नहीं बसाया और बहुत मान सम्मान एकत्र नहीं किया तो संसार में वह व्यक्ति क्या है? संसारी व्यक्ति के लिए, संसारी प्राणियों के लिए जो संसार में लिप्त रहते हैं उनके लिए ऐसा व्यक्ति क्या है सोया हुआ व्यक्ति है वो अभी भी सो रहा है जागा नहीं है ऐसा संसार वाले मानेंगे लेकिन जो मनुष्य योग कर रहा है योगी के लिए जागने के समान है वास्तों में जो योग नहीं कर रहे हैं योग धन वैभव ही जानना चाहते हैं, जो मातर धन वैभव ही एकत्र करना चाहते हैं, या धन वैभव या विर्ती संपन ज्यान को ही प्राप्त करना चाहते हैं, इंद्रियों से जो ज्यान प्राप्त होता है, मातर उसी को जानना चाहते हैं, या उसी को प्राप्त करना चाहते हैं तो वह सब सोई हुए हैं और जागा हुआ वह योगी है जो तत्व ज्यान से संपन्न है तत्व ज्यान के मार्ग पर चल रहा है ब्रह्म ज्यान के मार्ग पर चल रहा है जो मारगी है ब्रह्म मारगी है वह व्यक्ति जागा हुआ है योग की परिभाशा का नुसार वह व्यक्त को एकत्र करने मातर तक ही जो सिमित है वह विक्ति योगियों के लिए सोया हुआ है भले वो संसार में जागा हुआ माना जाए संसार के लोग उसकी बड़ी प्रसंसा करें कि इसने खूब धर वैभो एकत्र कर लिया बड़ा सफल आदमी हो गया लेकिन अगर उसने योग नहीं किया योग मार्ग पर नहीं चल पाया तो निश्य ही वह सोया हुआ विक्ति माया के निद्रा में सोया है करम के निद्रा में सोया है तीन गुनों के निद्रा में सोया हुआ है ऐसा विक्ति सुशुप्ति अवस्था में माना जाएगा सोया हुआ माना जाएगा लेकिन जो ज्यान के मार्ग पर चल रहा है आगे बढ़ रहा है उसे हम जागा हुआ मानेंगे उसे हम जागरित अवस्था में मानेंगे तो हमें यह विचार करना होगा इस तत्थे को समझना होगा और यही भगवान स्री कृष्णी यहां पे कह रहे हैं कि या निशा सर्व भूता नाम तस्याम जागरती सैयमी या स्याम जागरती भूतानी सा निशा पश्यतो मुने हैं ता निशा पश्चतो मुने हैं तो सोया हुआ कौन है जागा हुआ कौन है योगी के लिए कौन सोया हुआ है और योगी के लिए कौन जागा हुआ है बस इसी विशे पर स्रीकृष्ण चर्चा कर रहे हैं कि कौन सोया है और कौन जागा है वास्तों में किसको सोया हुआ माना जाए और किसको जागा हुआ माना जाए जागृत कौन है विवेक से कौन काम ले रहा है और सोया हुआ कौन है जो स्वार्थ के वशिभूत एहंकार के वशिभूत मुह के वशिभूत लगा हुआ है अपने जीवन में तो उसको हम सोया हुआ ही मानेंगे अब वैसे तो रावन जागा हुआ व्यक्ति था उसने धन वैभो सब तो एकठा करी लिया था लेकिन योगियों के नजर में रिशिमुनियों के नजर में वह सोया हुआ व्यक्ति था जागा हुआ वेक्ति नहीं था वैसे देखा जाए तो संसारिक दृष्टी को उन से दुर्योधन बड़ा ही जागरत है क्योंकि वो खुब धन वैभोय कठा करना चाहता है अपने स्वार्थ की संपूर्ण कूर्ती करना चाहता है लेकिन सच पूछो तो दुर्योधन सोया हुआ है अरजुन जागा हुआ है पांडो जगे हुए है क्योंकि वो कृष्ण के साथ हैं और कृष्ण के बताय हुए मार्ग पर हैं ज्यान के मार्ग पर अध्यात्म के मार्ग पर हैं लेकिन दूसरी तरफ दुर्योधन दृतराष् मात्र धन, वैभव और संपदा, खूमी, राज्य एकत्र करना चाहते हैं और उसके लिए अपनी बुद्धी लगा रहे हैं, युद्ध भी लड़ रहे हैं तो संसारिक दृष्टी कोन से वो जागे हुए हैं लेकिन अध्यात्मिक दृष्टी कोन से वो सोई हुए हैं दृर्योधन और कौरोपक्ष के जितने भी जुद्धा हैं दुशाशन आदी, धृतराश्ट आदी, सब के सब तो शुक्ति अवस्था सोई हुए हैं सब के सब, जागे हुए नहीं है जागा हुआ है, तो अरजुन जाग रहा है गीता के ज्ञान से अरजुन जाग रहा है, तो वास्तों में जागना किसे कहते हैं और सोना किसे कहते हैं, जब आप अत्यधिक माया में लिप्त रहेंगे तो फिर उसे सोना ही कहा जाया माया की निद्रा में आप सो रहे हैं और यदि आप योग के मार्ग पर चल रहे हैं तो आप जाग रहे हैं क्योंकि मनुष्य जीवन की प्राप्ति इसी योग की प्राप्ति के लिए हुआ है नहीं तो आहार निद्रा भैमेथुन तो सभी जीव कर ही लेते हैं तो धर्म से हीन है वह निश्य ही पशु है तो धर्मवान होकर व्यक्ति को कर्म करना चाहिए ग्यान के मार्ग पर चलना चाहिए तो यही विशय योगी का सोना क्या है योगी का जागना क्या है बास्तों में संसार के लिए जो जागरत अवस्था है वह योगी के लिए सोने के समान है अर्था सोशुक्ति के समान है लेकिन संसार जिसको सोया हुआ माना है जो संधन वैभो संपदा के परती राज्य के परती स्वार्थ के परती जो वेक्ति जागरित नहीं है वो सोया हुआ है संसारी लोगों के लिए योगी के लिए सारी परस्थितियां विपरीत हैं, योगी के लिए सारी परस्थितियां उल्टी हो जाती है बस यही महत्वपूर्ण विशा है कि योगी के लिए सारी परस्थितियां बदल जाती है योगी के लिए सारी परस्थितियां उल्टी हो जाती है इसलिए अध्यात्मिक जीवन जो है वह थोड़ा सा विपरीत होकर चलता है किसके विपरीत होकर चलता है सांसारिक जीवन के सब मामले में विपरीत है ऐसा नहीं है लेकिन फिर भी जादा तर मामलों में अध्यात्मिक जीवन विपरीत है इसलिए जोतिश में कहते हैं कि अध्यात्मिक जीवन को जब आप अपना लेते हैं तो ग्रहों की चाल भी बदल जाती है ग्रह अलग परिणाम देना शुरू करेंगे, अलग ढंग से परिणामित करेंगे जहां भी देखने को प्राप्त होगे इसलिए जीवन बदल जाता है, प्रभाव बदल जाते हैं इसलिए कई ग्रहों के उपाय के लिए आपको साधना करने के लिए कहा जाता है मंत्र जाप करने के लिए कहा जाता है कर्मों को सही करने के लिए कहा जाता है कि आप निश्य ही लाब उठाएंगे लेकिन अपने कर्मों को तो सही कर लेजिए अपने कर्मों को तो उतकरिष्ट कर लेजिए तो जो भी ग्रह आपके बिगड़ रहे हैं वो भी अच्छा फल आपको देंगे प्रदान करेंगे यह सारी बाते यह सारे विचार आपको करने हैं बहुत गहराई से समझना है भगवान करशनी यहाँ पर विशे सुरुप से थोने और जागने की चर्चा कर रहे हैं कि वास्तों में जागना क्या है जो भीतर से जागा हुआ है जो सचेत है अपने अंतह करन के प्रती मन बुद्धी चित एंकार इनके प्रती जो सचेत है और जो इनके प्रती सचेत नहीं है उस क्या होगा मनों अनुगामी हो जाएगा इंद्रियों का अनुगामी मन बन जाएगा और इंद्रियों का अनुगामी मन बनने से बुद्धी का हरन हो जाएगा जो पीछे हमने सुना है जो सो रहे हैं जो इस अंसार रुपी निद्रा में माया रुपी निद्रा में या निशा सर्वभूता नाम जो सभी भूतों के लिए जो निशा है रात्री है जो इस रात्री में सोए जा रहे हैं खला उनको जागा हुआ कैसे कहा समस्या यही है कि वो माया रूपी निशा में विश्राम कर रहे हैं, माया रूपी निशा में सो रहे हैं, लेकिन जागने का उपाय होना चाहिए, वो साधना से होगा, आत्म ज्यान, ध्यान, योग से होगा, जागने की प्रक्रिया मिलेगी, जब ध्यान, योग का कोर्स आप क इसलिए कृपया करके आप जागिए ऐसा उपदेश श्रिमत भगवत गीता में देने का प्रयास किया जा रहा है इसलिए हमको सोना नहीं है हमको जागना तुर्यूधन सोया हुआ है पांडो जगे हुए है तिकि वो योगमार्गी बन रहे है सचेत होना जरूरी है सवेम के परति सचेत होना मातर बाहरी वस्तुआं के परति नहीं बाहरी विवहार के परति सचेत होना कोंशेश होना अथी आवश्चक है तो यही भगवान गृष्ण का यहाँ उपदेश है कि तुम जो योगी है जो इस्थित प्रग्य योगी है उसके लिए सोना और जागना क्या है संसार मिधन वैभो एकत्र करना यह सब सोने के समान है मोक्ष की और बढ़ना ही जागने के समान है क्या वल्ले की और आगे बढ़ना ही जागने के समान है तो हमें जागने की प्रक्रिया को भी भली भाती समझना चाहिए जागने का जो तरीका है जो मार्ग है उसको भी अच्छे से समझना चाहिए नहीं तो बहुत भारी गलती भी हो सकती इसलिए एक प्रोपर वे में यहां पर आपको ध्यान यूग का कोर्स चलता है या जागने की प्रक्रिया है या ध्यान यूग का कोर्स क्या है या जागने की प्रक्रिया है जागरित होने की प्रक्रिया है तो यह कोर्स ऑनलाइन कोर्स यह चलता है पिस दिसंबर से शुरू हो रहा है लेकिन कई लोग प्रश्ण करते हैं कि भला ध्यान योग आप आप आउनलाइन कैसे सिखाएंगे ध्यान योग भला आप आउनलाइन कैसे सिखा देंगे तो उसी के लिए आपको नहीं समझ में आ रहा कि ओनलाइन क्या होगा कैसे होगा तो एक फ्री डेमो क्लास रखा गया है फ्री डेमो क्लास 14 दिसंबर को 14 दिसंबर को 14 दिसंबर 2022 2022 तो 14 दिसंबर को साम को 6.30 दिसंबर आपको यह कारिकरम है तो यह जो डेमो क्लास जो हुआ है जो इसलिए रखा गया डेमो क्लास इसलिए रखा गया ताकि लोग समझ सकें कि यह कारिकरम आउनलाइन मिडियम से कैसे चलेगा जिन्हों ने डेमो क्लास ज्वाइन कर लिया और ज्वाइन करकर इसका लाब उठा लिया वो समझ गया होंगे जैसे कि आज डेमो क्लास हुआ आगे भी है डेमो क्लास होगा डेमो क्लास फ्री देमो क्लास जो है आपको आगे भी प्राप्त होगा, आगे भी मिलेगा तो जिन्होंने इस free डेमो क्लास को समझा है कि यह online क्लास कैसे चलेगा तो निश्य ही इसको ज्वाइन करकर अपकर कारिकरम का भली भाति आप लाब उठाई ध्यान योग का कोर्स ज्वाइन करकर उसी प्रकार से ध्यान योग का जब हम कोर्स ज्वाइन करेंगे हम स्वेम के परती जागरित होना सीख जाएंगे अपने परती थाथ ही शरीर के बहतर स्वास्त के लिए immunity power को develop करने के लिए रोगों से लड़ने की छमता को विक्सित करने के लिए जरूरी है प्राकरतिक चिकिस्था को भी जानना और समझना प्राकरतिक चिकिस्था का अभी कोर्स आप बीस तारीक से ज्वाइन कर सकते हैं तो बीस तारीक से यह कोर्स सुरू होगा duration one month guided meditation, transcendental meditation, spiritual healing यह सारी चिज़ी आपको इसमें सिखाई जाएंगे ध्यान योग के कोर्स में प्राकरतिक चिकिस्था में भी बहुत सारी क्रियाएं होती है hydrotherapy होती है, जल के क्रियाएं होती है कुछ जिसे की उप्चार किया जाता है उन सभी जल से, अगनी से प्राकरतिक चक्तियों का प्रयोग किया जाता है प्राकरतिक रूप से किया जाता है यही प्राकरतिक चिकिस्था की विशेस्ता है कि प्राकरतिक चक्तियों का प्रयोग बिमारियों को ठीक करने में प्राकरतिक रूप से किया जाए यह नहीं कि किसी दूसरे रूप से किया जाया तो प्राकर्तिक चिकित्सा के इस विशय को भली भाती भी हमें निश्य रूप से हमें समझना चाहिए प्राकर्तिक चिकित्सा के इस रूप को कोर्स उसके लिए भी ज्वाइन कर सकते हैं विमारियों को दूर करने वाला कोर्स है। इक लेकिन यह ध्यान योग मन का रोग दूर करता है। यह जागना सिखाता है यह सोना नहीं सिखाता है। तो निश्यहीं हमें इन कोर्षेस का लाब उठाना चाहिए और जागरित होकर इन कोर्षेस के परती जाग कर ही हम आगे बढ़ सकते हैं और बहुत सारे जीवन के देखिए बहुत सारे पक्षे हम सुरुवात में ध्यान नहीं देते बाद में समझ में आता है कि हमें जीवन में इस पक्ष पर भी ध्यान देना चाहिए था कई बार हम अध्यात्म को बहुत हलका पक्ष मान लेते हैं और सोचते हैं कि नहीं भी अध्यात्म को जानेंगे तो जीवन अच्छा बीद जाएगा जी नहीं बहुत सारे मन में प्रश्ण होते हैं लोगों को अपने जीवन को लेकर वो बिना ध्यान योग के बिना अध्यात्मिक मार्ग को अपनाए बिना अध्यात्मिक मार्ग को अपनाए जब तक अध्यात्मिक मार्ग को नहीं तो यह जीव जगत यह जीव यह सो ही रहा है निद्रा में ही अपना जीवन वितित कर रहा है वर जागर तवस्था में है ही नहीं यह मानना पड़ेगा किसी के साथ जिग्या सुओं हमें जागना है तो यह ध्यान योग को और प्रैक्टिकल स्प्रिच्विलिटी देखिए जो भी आप सुनते हैं वो थिवरी है जो भी आप पड़ते हैं वो थिवरी है लेकिन प्रैक्टिकल स्प्रिच्विलिटी क्या है जब आप अपने आपको साधना के मार्क पर योग ध्यान के मार्क पर ध्यान योग के मार्क पर योग साधना के मार्क पर उतार देंगे तो फि अभी हमें चान पाएंगे तो यह प्रैक्टिकल अध्यात्म से ही संबव है तो बीस दिसंबर से यह कारिकरम चुरू हो रहा है तो निश्य ही आप इस से लाभानवित हो लाभ उठाएं अपना कल्यान करें समाज का भी कल्या तो जिग्यासूं इसी के साथ हम विराम देंगे आज के विचारों को बहुत बहुत आभार आप सभी का कल फिर मिलेंगे 9 पीम लाइव सर्चा में ओम तस्त